पंजाब में छिड़ा पोस्टर वार बीजेपी में शामिल होने के कयास नहीं है बलकि इस बार एक बार फिर से वे अपने इमरान खान के साथ याराने के चलते विवादों में आ गये हैं ये देखिए करतारपुर कॉरिडोर के बहाने सिद्दू के सियासा चमकाने वाले विवादत पोस्टर इस पोस्टर में एक तरफ जहां पाकिस्तान की प्रधानमंतरी इमरान खान की तस्वीर है तो वहीं दूसरी तरफ पंजाब के स्टार नेता नवजोत सिंग सिद्दू की तस्वीर लगाई गई है और फिलाल इसी तस्वीर को लेकर आम से लेकर खास तक अवाम से लेकर सियासत दान तक सभी हैरान है नवजोत सिंग सिद्दू को इनी पोस्टर के जर्गे करतारपुर कोरिडोर का हीरो बताये गया है और इस पोस्टर ने पंजाब के सियासत में उबाल लाकर रख दिया है सिद्धू का पोस्टर लगाने वाले सिद्धू समर्थक और पाश्रत हरपाल सिंग का कहना है कि करतारपुर कॉरिडूर का सपना नवजोत सिंग सिद्धू की वज़ा से साकार हुआ है उन्होंने जब ये पोस्टर नवजोत सिंग सिद्दू को भेजा तो उन्हें जवाब मिला थेंक्यू हरपाल जी यू आ दी फैमिली जह सिख धर्म के परवर्तक गुरुनानक देव की पांसो पचासवी जयन्ती का उतसब मनानी के लिए भारत से 2000 सदिक सिख तीर्थ यात्रे पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में गुरुदवारा ननकाना साहिब पहुँच चुके हैं वहीं पंजाब में इमरान खान और सिद्धू के पोस्टर सामने आने के बाद पंजाब की राजनीती में गर्माहत आ गई है बीजेपी ने जहां इम्रान खान और नवजोत सिंग सिद्धू के पोस्टर को लगा नग घलत बताया वही सिद्धू को देश द्रोही बता दिया साथी ये भी कहा कि सिद्धू आइसाई कें हाथों खेल कर देश का माहौल खराप कर रही है बिजेपी नेता राजेश रहनी का कहना है कि केवल सिद्धू के कारण या जन्रल बाजवा से जप्पी पाने से ही कर्तारपुर कॉरिडोर पर सहमती नहीं बनी है बल्कि इसके लिए लंबे समय से प्रयास चल रहे थे साथी राजेश हनी ने ये भी कहा कि पाक सरकार का प्रधारमंत्री नरेंद्र मोदी को निर्मंत्रन ना दे कर पहला निमंत्रन पत्र सिद्धू को भेजना सद्ध करता है कि पाकिस्तान की मन्शा ठीक नहीं है बतादे कि पंजाब के पूर्व मंत्री नवजोत सिंग सिद्धू ने केंद्रिय विदेश मंत्री डॉक्टर सुप्रमन्नम जशंकर को पत्र भेज कर पाकिस्तान जाने की अनुमती भी मांगी है और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए न्यूज नशा की वेब साइट पर जाएं आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूज नशा